दोस्तों सभी कामारी यूटूब चैनल कानून की वाज मैं आपका बहुत बहुत स्वागत हैं मैं हूँ एड़ोकेट केला सेनी गाइस बात करते हैं जो 323,341 IPC जो कानून की नजर में किस प्रकार का दंड है किस प्रकार से इसमें उन वेक्तियों को जो किसी भी वेक्ति के स साथ इस दारा में मारपीट करते तो उन्हें कितने साल की सजा प्लस दंड से जुर्मना क्या दंडित किया जा सकता है आप इस वीडियो को सुरू से लेके इंड तक देके अब बात करते हैं अगर कोई वेक्ति 323 IPC का प्रकारत करता है तो उसमें वेक्ति जान बूच कर साथा कारावस प्लस 1000 से दुर्मना या दोनों से दंडित किया जा सकता है इसी परकार अगर कोई जान बूच कर सवेच्चा जो वेक्ति अपने रस्ते जा रहा है उसे उसे उपहति मतलर उस से रोक कर उसके साथ मार पीट करता है या उसे गमूर परकार से मार पिट करता है तो उस वेक्ति पर दारा 313 IPC का अपराद अगर प्रमानित हो जाता है तो वेक्ति उसे एक मा का सादा कारावास प्लस पांच रुपे से जुर्माना से दंडित किया जा सकता है करने का मतलब यह है दोनों दारा में सेम हैं अगर कोई वेक्ति माल लो उसे पता है कि मैं इस वेक्ति के मारपीट करूंगा जिससे उसे हानी हो सकती है उससे कुछ हो सकता है तो उस वेक्ति को 323 IPC के दार एड होती है अपराद प्रमानित होने पर उस वेक्ति को एक साल की दोनों से दंडित किया जा सकता है उसी प्रकार IPC 341 आपको यह पता है कि यह विक्ति चल रहा है उसे रास्ते को रोक कर उसके साथ मार पीट करना उस प्रकार के विक्ति पर 323 के साथ 341 IPC का भी अपराद बनता है अगर वो 341 का अपराद करता है तो उस विक्ति को एक मेने का साथा कारवास पलस पांक सुर्पे जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है इसलिए दोस्तों अगर आपीशी परकार की वीडियो अमारे चैनल पर देखना चाहते तो प्लीज अमारे चैनल को सस्क्राइब करें और एसे नहीं नहीं वीडियो देखने के लिए आपीशी चैनल पर बने लिए